जीवे जीवे पाकिस्तान जीवे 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 पाकिस्तान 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 जीवे पाकिस्तान।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट शहरियार और आज हम butv से स्पेशल ट्रांसमिशन कर रहे हैं ट्वेंटी थर्ड मार्च से रिलेटेड। और जैसे कि आपको पता है कि ट्वेंटी थर्ड मार्च पाकिस्तान की करारदाद मंजूर हुई थी और ये दिन हमारे लिए और हमारी कौम के लिए बहुत ज़्यादा ही इम्पोर्टेंट है। तो आज हमारे साथ जो गेस्ट मौजूद हैं वो हैं I R I R के एक्सपर्ट हैं और इनका नाम है हमज़ा। और हमारे साथ जो दूसरे गेस्ट मौजूद हैं वो पाकिस्तान को कई जगह रिप्रेजेंट कर चुके हैं डिबेट्स में और मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ में और कॉलम भी लिख रहे हैं ये आजकल, और इनका नाम है जमाल याकूब जाफरी। सो हमज़ा साहब, आपसे मैं स्टार्ट लेता हूँ। तो आप ट्वेंटी थर्ड मार्च के बारे में कुछ रोशनी डालेंगे?
बेसिकली ट्वेंटी थर्ड मार्च 1940 में पाकिस्तान रेजोल्यूशन आई थी। It's it's also called as Lahore resolution. Lahore में क्योंकि इस रेजोल्यूशन को uh, मीनार पाकिस्तान पे इसको uh, पास कराया गया था। तो मकसद ये था कि जो अल्लामा इकबाल का जो इलाहाबाद की एक कॉन्फ्रेंस थी बेसिकली जो उन्होंने की थी, उन्होंने बेसिकली बात की थी कि जो नॉर्थ वेस्टर्न जो प्रोविंसेस है ना आपके सब कॉन्टिनेंट के एट that time वहाँ पे मुस्लिम मेजोरिटी ज़्यादा थी और उसके अलावा ईस्टर्न भी वहाँ पे इलाके थे। तो उन्होंने कहा था कि इन इलाकों को जोड़ के we should make them a separate nation, क्योंकि यहाँ पे सब कॉन्टिनेंट में देर आर टू नेशंस। तो वो टू नेशन थ्योरी अल्लामा इकबाल की, उसको उन्होंने एक अमली जामा पहनाया था। उन्होंने कहा था कि ये एक नेशन मुसलमान अपना वो मुल्क लेके अलहदा हो जाएं और जो हिंदुस्तान है वो हिंदुओं का अलहदा हो जाए। एंड this is the मतलब एक रेजोल्यूशन उन्होंने दी थी कि जो ब्रिटिश छोड़ के जा रहे हैं तो इस रेजोल्यूशन को अगर वो अडॉप्ट करेंगे तो this will be a better way.
This will better. तो आज के दिन दो कौमी नज़रिए को मज़ीद तक़वियत मिली थी और पाकिस्तान उसके बाद कायम में आया। अब हम बात करते हैं मिस्टर जावेद जमाल जाफरी साहब, बड़ी माज़रत में आपका नाम थोड़ा भूल गया।
कोई इशू नहीं है, कोई भी नहीं।
<laughs> तो सर आप आप कुछ नज़र डालेंगे इस करारदाद पाकिस्तान के बारे में या आप क्या कहना चाहेंगे इस?
आ, आ, मैं इसको एक ब्रॉडर वे में अगर लेकर जाऊंगा तो अगर देखा जाए तो वो जो पेट्रियाटिक फैक्टर है हमारी कौम में से, हमारी सोसाइटी में से, we are losing that thing. हमें उसको मेंटेन करना चाहिए। अगर हम लोगों को इस दिन की अहमियत का एहसास हो और अगर हम लोग उसी को लेकर चलें जिस दिन ये करारदाद पास हुई और उस जगह अपने आप को बिठा कर देखें तो हमारे बुज़ुर्गों की कुर्बानियाँ, उनकी मेहनत, उनका सब कुछ लुटा के हमें ये मुल्क मिला। और अगर हम लोग इसको लेकर चलें और उसी नज़रिए को लेकर चलेंगे तो डेफिनेटली हमारा यूथ जो है, जो कि सबसे ज़्यादा आप आ, कह सकते हैं कि इस चीज़ से दूर है कि उसको नहीं पता।
हाँ, ऑब्वियसली दो कौमी नज़रिया शायद हम भूलते जा रहे हैं और हम
आ, दो कौमी नज़रिया तो एक और चीज़ है ना कि चलें वो तो जिसकी बेस पे आपको मिला। हम लोग पेट्रियाटिज्म से दूर जाते जा रहे हैं, ठीक है।
दूर जाते जा रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं।
आपका मुल्क है, आप उसके रिप्रेजेंटेटिव्स हैं। अगर आप नेशनल लेवल पे जाते हैं, आप इंटरनेशनल लेवल पे जाते हैं, it's not about कि ये आपके लिए कोई आ, उसकी बात है कि अगर आपको ये let down करती है कि आप पाकिस्तानी पासपोर्ट लेकर जाए it's not like that आपके लिए प्राउड मोमेंट होता है जब आप पाकिस्तानी passport green colour hold करते हैं।
green colour
और डेफिनेटली जब मैं अक्सर लोगों के साथ एक्सपीरियंस करता हूँ जो कि बाहर का एक्सपोजर रखते हैं तो उनके अंदर ये फैक्टर आता है कि शायद यार वो सोसाइटी बहुत बेटर है कंपैरेटिवली हमसे, वो सारी चीज़ें हम में दो के हम लोगों ने जो पाकिस्तान हासिल किया, वो उन्हीं बेसिस पे हासिल किया जो वो लोग फॉलो कर रहे हैं।
ऑब्वियसली
ठीक है? तो वो हमसे ज़्यादा तो मेरे अकॉर्डिंग यार आधे से ज़्यादा इस्लाम वो फॉलो कर रहे हैं और वो कर रहे हैं तो हमें अपनी बेसिक्स अपनी थिंग्स देखनी चाहिए जिनकी बेसिस पे हमें पाकिस्तान मिला और उसी को आगे लेके उसी नज़रिए को बढ़ना चाहिए और स्पेशली ऐसे प्रोग्राम्स जिस तरह आपने बहुत अच्छा ये किया कि एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया हमारे यूथ को और bahria university की स्टूडेंट्स को और यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट्स को, पाकिस्तान के स्टूडेंट्स को ये पता चलना चाहिए कि हम ऐसे प्रोग्राम्स अभी भी करते हैं, पेट्रियाटिज्म मौजूद है हमारे मुल्क में, कौम के बच्चों में, ठीक है, और हम लोग ऐसे करते रहेंगे ताकि आमद।
ऑब्वियसली ये बिल्कुल ऐसा ही है। बिल्कुल ये मट, ये मट्टी तो हमारी माँ की तरह और हमने इसकी हिफाजत करनी है और हमने इससे प्यार करना है।
बिल्कुल एग्जैक्टली, बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल।
तो सर आप इस प्यारी सी मट्टी के लिए इस पाकिस्तान के लिए अगर प्यारा सा गीत सुना दें।
क्यों नहीं बेशक। सिर्फ अमानत अली साहब का मैं आपको थोड़ा वो गीत पुराना जो बड़ा मशहूर एक गीत है वो सुनाता हूँ।
जी जी ज़रूर।
ए वतन प्यारे वतन, ए वतन प्यारे वतन, पाक वतन पाक वतन, ए मेरे प्यारे वतन, ए वतन प्यारे वतन।
कितना ही प्यारा इन्होंने गीत गाया। ऑब्वियसली ये सुनने के बाद दिल की धड़कन भी तेज़ हो जाती है और एक एहसास होता है जैसे ये मुल्क हमारा है और हम इससे मोहब्बत करेंगे और जिस कुर्बानियों से ये मुल्क हमें मिला है हमें भूलना नहीं चाहिए यार। हम लोगों के आबाओ अजदाद ने बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं इस मुल्क को पाने के लिए।
डेफिनेटली वो पुरानी फील्स डेवलप हो जाती हैं बिल्कुल।
डेवलप हो जाती है।
अगर आप नाइन्टीज़ के किड्स हों और हों एग्जैक्टली, तो वो जब नगमे चलते थे और मुझे याद है वो भी टाइम होता था पाकिस्तान टेलीविज़न का, सुबह सवेरे वो नगमे लगे हुए, कुरान पाक की तिलावत हुई और वही सब कुछ चल रहा है, तो वो कितना अच्छी फीलिंग आती है।
नगमे चलते थे। सुबह से नगमे लगाना। एक फीलिंग आती थी कि यार
बिल्कुल।
बिल्कुल। और जब ट्वेंटी थर्ड मार्च या फोर्टीन अगस्त सेलिब्रेट हो रहा होता तो हम लोग झंडियाँ लगाएं, सेलिब्रेट करें, और वो कितनी अच्छी फील्स होती थी।
हम अपने मुल्क से मोहब्बत करते हैं। सेलिब्रेट झंडियाँ लगा ये एक तरीका होता है अपने वतन से मोहब्बत का इजहार करने का।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली
और हम ये है कि हम जितना हो सके पॉजिटिवली कंट्रीब्यूट करें। अब आप क्या कहना चाहते हैं हम सब अगर हम अपने मुल्क को कैसे यार पॉजिटिवली एक इंडिविजुअल की हैसियत से, हम ये नहीं देखते कि यार सिर्फ हुक्मरान ही सब कुछ करेंगे। ऑब्वियसली हम शहरी हैं, हमारा हक बनता है कि हम एक पॉजिटिवली प्रमोट करें। तो आप क्या समझते हैं कि इंडिविजुअल को कैसे किरदार अदा करना चाहिए, मोहब्बत का इजहार कैसे करना चाहिए इस मुल्क के साथ?
बेसिकली इंडिविजुअल का ही रोल होता है। आप हम बात करते हैं कि आ, हमारा मुल्क है तो मुल्क क्या है? It's not it's not just the it's not just the land या फिर ये सिर्फ वो नहीं है इसमें लोग हैं जो रह रहे हैं एक फैसिलिटी है हमें मिला कि 20 करोड़ अवाम अल्लाह ताला ने एक मुल्क के अंदर हमारी टोपोग्राफी हमारी आ, हमारी जो एक डेमोग्राफी जो डेमोग्राफी बनी हुई है तो वो हमारा जब स्टार्ट था बेसिकली जब हमने एक शुरुआत की थी इस मुल्क की तो हम कहाँ पे थे और अब हम कहाँ पे हैं।
अब हम कहाँ पे
तो जब हम वो डिफरेंस देखते हैं तो ज़ाहिर सी बात है एक फ़ख्र भी होता है एक प्राउडनेस फील होती है कि यार yes we are a part of a nation that is very strong in the region.
ऑब्वियसली
सिर्फ ये नहीं कि हम सिर्फ बन गए तो हमने उसको बस चला दिया तो, तो बहुत बड़ी बात है। तो we have a say in the world हमारी मानी जाती है हम मनवाते हैं हम मनवाते हैं।
मनवाते हैं, हम लोग कर सकते हैं, ये करेज होनी चाहिए एज अ पाकिस्तानी कि हम लोग कर सकते हैं।
बिल्कुल ये करेज होनी चाहिए।
अच्छा जमाल भाई, आपके बारे में सुना है कि आप पोइट्री भी करते हैं, तो आप अगर हमारे नाजरीन को
बस थोड़ा बहुत शौक रखते हैं, इतना कोई ख़ास नहीं है।
नहीं, आप थोड़े से हमारे नाजरीन को कुछ सुनाना पसंद करेंगे कुछ अच्छा सा?
ज़रूर, अगर आप कहते हैं तो। आ, पाकिस्तान से रिलेटेड काफ़ी जगहों पे मैंने बोला, बल्कि रिप्रेजेंट भी किया, लिखा, तो उसमें से चंद अल्फाज मैं बिल्कुल अगर आपकी फरमाइश है तो ज़रूर पेश करना चाहूँगा।
जी जी ज़रूर।
इसके सीने पे रवां दवां दरिया, इसकी आगोश से फूटती रहमतों के सिलसिले, इसके आंगन में रक्स करती नदियाँ, इसके पहाड़ों पे उछलते कूदते चश्मे, इसके मैदानों में शादाओं फरहां परी रू दरख्त, ज़ेबा बदन सब्ज़े, खुश रंग फूल, फैलती सिमटती रोशनियाँ, रश्के मरजां शबनमी कतरे, लहलहाती फसलें, मुस्कुराते चमन, जहाँ ताब बहारें और गुलपरवर मौसम इसकी अज़मत के गीत गा रहे हैं। ये हमारा मुल्क भी है, हमारी तकदीर भी, ये दास्तां भी है, ये अरमां भी है, ये हमारी मचलती आरज़ू भी है और हमारी आरज़ुओं का आस्तां भी है।
वाह, बहुत आला, बहुत आला। अब आपने तो वाकई बहुत अच्छी पोइट्री की है और आ, हमारा मोहब्बत और बढ़ा दी है हमारे मुल्क से। इस ऐसी पोइट्री सुनते हैं ना जब अपने मुल्क के लिए, तो ऑब्वियसली एक अजीब सी
बहुत शुक्रिया आपका। बस
बिल्कुल एक
फीलिंग्स क्रिएट होती हैं,
चाहिए ये कि हमें अपनी सोसाइटी में मेरे अकॉर्डिंग ये रोल प्ले करना चाहिए कि पॉजिटिविटी फैलाएं,
फीलिंग होती है।
पॉजिटिविटी मोहब्बत, बेसिकली मोहब्बत का दर्स है
ठीक है, कि मोहब्बत फैलाएं एक दूसरे के बीच में, एक दूसरे से मोहब्बत हो इंसान को, ताकि वो जो गैप्स हैं ना हमारे बीच में जो अनफॉर्चुनेटली डेवलप हो गए somehow because of some reasons, हाँ हाँ नहीं होने चाहिए, वो फिल हो, हमें वो फिल करने चाहिए एक दूसरे के साथ
वो ख़त्म हो, बस डेवलप हो चुके हैं somehow unfortunately नहीं होने चाहिए पर फिर ऑब्वियसली
और बेसिकली हमें ये भी देखना चाहिए कि हमारे मुल्क में टैलेंट कितना है।
मिल के ऐसा
मतलब एक बाकायदा सिस्टम उस तरह का अभी तक हम डेवलप नहीं कर सके कुछ रीज़न की वजह से। ज़ाहिर सी बात है हमारे रीजनल कुछ मसाइल थे उसकी वजह से हमारा हमारे मुल्क के इफेक्ट्स हुए, लेकिन उसके बावजूद the talent we have produced it's so pure और हम उस चीज़ को फिर हम ऊपर लेके आते हैं और देखते हैं कि पाकिस्तान में इतना कुछ होने के बावजूद इतनी टेररिज्म और इतना कुछ हम कहते हैं कि so much there is negativity around us and still we representing our country और लोग हम जब देखते हैं अपने पाकिस्तानियों को जब हम रिप्रेजेंट करते हैं तो फ़ख्र होता है हमें।
ऑब्वियसली we have रिप्रेजेंट करते हैं तो ऑब्वियसली खुशी होती है, फ़ख्र होता है कि यार he is a Pakistani और पाकिस्तानी होने पे फ़ख्र है।
Absolutely.
हम सबको पाकिस्तानी होने पे फ़ख्र होना भी चाहिए यार, ये हमारा मुल्क है, इधर हम पैदा हुए हैं।
Absolutely. And obviously the soft image we have to look into that the soft we have to project the soft image of the country बिल्कुल मुल्क तो हमारा है।
Soft image सौ खामियों के बाद लेकिन ये मुल्क तो हमारा ही है, हमने ही तो इसे संवारना है। बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का, आप हमारे शो में आए और इस शो की शान बढ़ाई।
कोई बात नहीं।
तो सर तो नाज़रीन ये था आज का हमारा स्पेशल ट्रांसमिशन का शो।
बल्कि हम तो इसको अपना फ़र्ज़ समझते हैं कि आना हमारा।
इंशाल्लाह मुलाकात करेंगे आपसे नेक्स्ट शो में किसी, तब तक के लिए इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।
जीवे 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 पाकिस्तान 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 जीवे पाकिस्तान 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 जीवे पाकिस्तान जीवे।